Congress पार्टी karnataka में गरीबों के साथ खड़ी हुई, हमारा, हम गरीबों के मुद्दों पर लड़े। और मुझे सबसे अच्छी बात यह लगी कि हमने नफरत से, गलत शब्दों से ये लड़ाई नहीं लड़ी, हमने मोहब्बत से, प्यार से, दिल खोल के ये लड़ाई लड़ी। और karnataka की जनता ने हमें दिखाया कि ये देश मोहब्बत को, मोहब्बत इस देश को अच्छी लगती है। हमने चुनाव में karnataka की जनता से, गरीब जनता से पांच वायदे किए थे। मैंने अपने भाषण में कहा, खड़गे जी ने भाषण में कहा, सब नेताओं ने भाषण में कहा था कि हमारे पांच वायदे हैं, हम इन वायदों को पहले दिन पहली कैबिनेट मीटिंग में पूरा करेंगे।
नाचते गाते कांग्रेसी कार्यकर्ता, मीडिया के कैमरे के सामने हंसकर बात करते नेता और जीत का जोश, Congress दफ्तर पर कई सालों बाद ये नजारा दिखा है। Congress में karnataka की प्रचंड जीत की तरफ बढ़ने के बाद मीडिया से बात करते हुए Congress नेता सिद्धारमैया ने कहा कि उन्हें उम्मीद है कि 2024 में राहुल गांधी देश के प्रधानमंत्री बनेंगे। Congress ने अपने सोशल मीडिया के जरिए राहुल गांधी को karnataka की जीत का श्रेय दिया। Congress के नेता और कार्यकर्ता भी राहुल गांधी का नाम लेते नजर आए। दक्षिण भारत का द्वार कहे जाने वाले karnataka में BJP का किला ध्वस्त करके Congress निश्चित रूप से मजबूत स्थिति में आई है। किसी बड़े राज्य में लंबे समय बाद Congress को जीत हासिल हुई है। Congress की जीत के बाद दिल्ली में पत्रकारों से बात करते हुए राहुल गांधी ने कहा, karnataka में नफरत का बाजार बंद हुआ है, मोहब्बत की दुकानें खुली हैं, ये सबकी जीत है। सबसे पहले ये karnataka की जनता की जीत है। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के धुआंधार चुनाव प्रचार और आक्रामक अभियान के बावजूद Congress karnataka में अपने मुद्दों पर टिकी रही और एक बड़ी जीत हासिल की है। विश्लेषक मानते हैं कि इस जीत के बाद निश्चित तौर पर Congress का मनोबल बढ़ेगा। केंद्र में सत्ताधारी भारतीय जनता पार्टी राजनीतिक रूप से बेहद मजबूत है और आगामी लोकसभा चुनावों में BJP से टक्कर लेने के लिए विपक्ष को एकजुट करने की आवाजें उठाती रही है। विपक्षी एकता की बात तो बार-बार होती है, लेकिन BJP के नरेंद्र मोदी जैसे ताकतवर नेता के सामने विपक्ष का चेहरा कौन होगा, इसे लेकर संशय बना रहता है। विश्लेषक मानते हैं कि karnataka में जीत के बाद अब विपक्षी गठबंधन का नेतृत्व करने का Congress का दावा और भी मजबूत होगा। राजनीतिक विश्लेषक और वरिष्ठ पत्रकार स्मिता गुप्ता कहती हैं, अभी तक तो चुनावी नतीजे आए थे, उसमें Congress बैकफुट पर ही रही थी, लेकिन Congress का विपक्षी गठबंधन का नेतृत्व करने का दावा इस जीत से मजबूत होगा, क्योंकि ये जीत एक बड़े राज्य में और बड़े अंतर से हुई है। हालांकि पहले से ही कई राज्यों में विपक्षी दल एकजुट हैं, बिहार में Congress, राष्ट्रीय जनता दल और जनता दल यूनाइटेड का महागठबंधन सत्ता में है। झारखंड में भी झारखंड मुक्ति मोर्चा, Congress और राजद का गठबंधन सत्ता में है। महाराष्ट्र में पिछले साल सत्ता परिवर्तन होने के पहले शिवसेना, Congress और राष्ट्रवादी Congress पार्टी का महाविकास अघाड़ी गठबंधन सत्ता में था। राष्ट्रीय स्तर पर विपक्ष का गठबंधन बनाने की कोशिश तो हो रही है, लेकिन इसे अभी कोई स्पष्ट रूप नहीं दिया जा सका है। राजनीतिक विश्लेषक और वरिष्ठ पत्रकार उर्मिलेश मानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ अलग अलग राज्यों में पहले से ही गठबंधन मौजूद है और जहां अन्य क्षेत्रीय पार्टियां नहीं हैं, वहां सीधे मुकाबला Congress और BJP में है। क्या karnataka की जीत से विपक्ष के गठबंधन में Congress का दावा और मजबूत होगा? इस सवाल पर उर्मिलेश कहते हैं कि Congress अगर karnataka में ना भी जीतती तो भी वो कई क्षेत्रीय पार्टियों के मुकाबले में मजबूत ही रहती। Congress karnataka की जीत से पहले भी विपक्ष की सबसे बड़ी पार्टी है। अगर राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में चुनाव होने हैं, इन तीनों ही राज्यों में BJP बनाम Congress मुकाबला होता है। अगर इन राज्यों में भी Congress का प्रदर्शन अच्छा रहता है तो ये Congress को और मजबूत करेगा। विपक्ष के गठबंधन की धुरी Congress ही रहेगी, इसमें कोई राय नहीं है। आगे उर्मिलेश कहते हैं कि ये कहा जा सकता है कि BJP के खिलाफ पहले से ही विपक्ष राज्य स्तर पर एकजुट है, इसे राष्ट्रीय स्तर पर ले जाने की जरूरत है। लेकिन ये कहना कि पूरे भारत में BJP के उम्मीदवारों के खिलाफ विपक्ष का ही एक उम्मीदवार हो, ये भारत जैसे विविध राष्ट्र में व्यावहारिक नहीं है। हालांकि उर्मिलेश कहते हैं कि अभी तक विपक्ष के किसी नेता ने ये नहीं कहा है कि गठबंधन का चेहरा वही होगा, सभी एकजुटता के लिए प्रयास जरूर कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि विपक्ष की एकता को कई बार इस तरह पेश कर दिया जाता है कि कश्मीर से कन्याकुमारी तक BJP के खिलाफ विपक्ष का एक ही उम्मीदवार हो। वरिष्ठ पत्रकार विजय त्रिवेदी मानते हैं कि karnataka में इस जीत से Congress को संजीवनी जरूर मिली है, लेकिन Congress को विपक्ष का बॉस बनने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। त्रिवेदी कहते हैं कि ये कहना थोड़ा जल्दबाजी है कि विपक्ष के गठबंधन का नेतृत्व करने के लिए Congress का दावा मजबूत होगा। Congress विपक्षी एकता को मजबूत करने की भूमिका में जरूर आ सकती है। ये कहा जा सकता है कि इन नतीजों से Congress को एक संजीवनी मिली है। विजय त्रिवेदी कहते हैं कि लेकिन Congress को ये नहीं समझना चाहिए कि वो अब विपक्ष के गठबंधन की बॉस बन जाएगी। जीत के बाद Congress पार्टी और उसके नेताओं कार्यकर्ताओं ने राहुल को जीत का श्रेय दिया। हालांकि विश्लेषक मानते हैं कि karnataka में जीत का पूरा श्रेय राहुल गांधी को देना सही नहीं है। स्मिता गुप्ता कहती हैं कि karnataka में जीत के लिए Congress के स्थानीय नेतृत्व को अधिक श्रेय दिया जाना चाहिए। डी के शिवकुमार और सिद्धरमैया के हाथ में नेतृत्व था। मल्लिकार्जुन खड़गे karnataka से हैं और इसी साल पार्टी के अध्यक्ष बने। karnataka में जो नतीजे आए हैं उसके पीछे स्थानीय नेतृत्व है। स्थानीय नेतृत्व ने स्थानीय मुद्दों पर यह चुनाव लड़ा और बड़ी जीत हासिल की।
हालांकि Congress इस जीत का श्रेय भारत जोड़ो यात्रा और राहुल गांधी को दे रही है, लेकिन तथ्यात्मक रूप से ये सही नहीं है। Congress के केंद्रीय नेतृत्व को सिर्फ इस बात का श्रेय दिया जाना चाहिए कि उसने स्थानीय नेताओं पर भरोसा किया। वहीं उर्मिलेश कहते हैं कि इस साल फरवरी में छत्तीसगढ़ में हुए अधिवेशन के बाद से Congress का नजरिया बदला है और वो उसका प्रबंधन बेहतर हुआ है। उर्मिलेश कहते हैं कि Congress ने सामाजिक न्याय के मुद्दों को अपने एजेंडे में शामिल किया है। छत्तीसगढ़ अधिवेशन में Congress ने जो एजेंडा बनाया था उसे वो लागू कर रही है और ये भी उसके बेहतर प्रदर्शन के लिए एक कारण है। वहीं विजय त्रिवेदी मानते हैं कि karnataka में जीत से राहुल गांधी की छवि मजबूत होगी। त्रिवेदी कहते हैं कि भारत जोड़ो यात्रा से राहुल गांधी ने जो छवि गढ़ी है, इस जीत से उसको इजाफा ही होगा। लेकिन karnataka में राहुल गांधी का स्ट्राइक रेट 35% रहा है, यानी जिन सीटों पर उन्होंने प्रचार किया उसमें से 35% सीटें ही पार्टी ने जीती हैं। बावजूद इसके ये कहा जा सकता है कि राहुल गांधी ने karnataka में Congress के लिए एक मोमेंटम बनाया। विश्लेषक मानते हैं कि karnataka में Congress की ये जीत अप्रत्याशित नहीं है और इसका बड़ा कारण BJP की सरकार का बुरी तरह नाकाम रहना है। विजय त्रिवेदी कहते हैं कि Congress की ये जीत अप्रत्याशित नहीं है, Congress को बड़ा बहुमत मिला है। इस नजरिए से जरूर कहा जा सकता है कि ये जीत बड़ी है। karnataka में Congress ने एकजुट होकर काम किया। पूरी Congress राज्य में एकजुट सही, लेकिन लेकिन अगर गहनता से विश्लेषण किया जाए तो ये कहा जा सकता है कि इन नतीजों का बड़ा कारण बसवराज बोम्मई की सरकार का बुरी तरह नाकाम होना है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने धुआंधार प्रचार किया और तटीय karnataka पर सांप्रदायिक मुद्दों का असर रहा। अगर ऐसा नहीं होता तो BJP की हालत और भी खराब होती। वहीं उर्मिलेश मानते हैं कि karnataka में लोगों ने हिंदुत्व की राजनीति को नकार दिया और यही Congress की जीत का बड़ा कारण है। उर्मिलेश कहते हैं कि दक्षिण भारत हमेशा हिंदुत्ववादी राजनीति के विरुद्ध रहा है, karnataka इसका अपवाद रहा है। karnataka में भी BJP ने सरकारें जरूर बनाई हैं, लेकिन स्पष्ट बहुमत कभी हासिल नहीं हुआ है। दक्षिण में karnataka का द्वार अब ध्वस्त हो गया है। दोस्तों, आप इस टॉपिक पर और इस बारे में जो भी कहना चाहते हैं, आपके मन में जो भी विचार हैं, अपनी राय हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और हाँ, जुड़े रहें हमारे साथ इसी तरह, देखते रहें Sach Ki Aawaz. Thank you.